We are trading Metropolis today. इसके अंदर एक लेवल हमने आइडेंटिफाई किया था 3295 का, जिस रेंज पर हमने इसके अंदर अपनी एंट्री ली थी। सो 250 क्वांटिटीज़ के साथ हमने मेट्रोपोलिस को शॉर्ट कर रखा है और ये जो मूवमेंट आया है, इस मूवमेंट ने हमको हमारा आधा टारगेट दिया है। एंड वी आर एक्सपेक्टिंग कि प्राइस के अंदर भी इतना ही मूव हमें और भी देखने को मिल सकता है, बिकॉज सेकेंड हाफ अभी जस्ट स्टार्ट हुआ है 12 पी एम के बाद से। हम क्या करेंगे आज के दिन, इसको higher and lower time frame पर समझने की कोशिश करेंगे और एक बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट है like how to trade properly, इसको समझ लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। तो आज हम क्या करेंगे कि अपने इस ट्रेड को समझने की कोशिश करेंगे एंड साथ ही साथ हम चलेंगे and how to trade properly, इस एक सेटअप को बहुत अच्छी तरह से समझने की कोशिश करेंगे और देखेंगे कि अपनी ट्रेडिंग में हम इसको किस तरह से यूज़ कर सकते हैं। ओके, हर बार हमने आपसे कहा है कि कोई भी सेटअप्स, जैसे कि थोड़े दिन पहले हम अपनी क्लासेस में कुछ एक चीज़ें बताया करते थे, कुछ एक पॉइंट्स बताया करते थे, अभी क्या है कि उसको और भी थोड़ा अच्छी तरह से एडवांस करने की कोशिश की है, जितने भी चैप्टर्स थे उनको और एक स्टेप आगे ले जाने की कोशिश की है, जिससे कि कंफर्मेशंस लेने में आसानी होती है। कभी भी आप जब इस लेवल पर पहुंच जाओ कि आपको लगे कि अब मेरे पास एक सेटअप बन गया है, क्या होगा, वो सेटअप कमज़ोर होना शुरू हो जाएगा अगर आपने उसकी ग्रोथ को कंटिन्यू नहीं रखा। एक स्टेप को हमेशा आपको ज़रूरत हो जाए हो जाती है आगे ले जाने की। क्लास में भी हम जो पहले बताया करते थे, आज से करीब जून या जुलाई तक जो सब्जेक्ट्स हम पढ़ाते थे, अभी उनको और ज़्यादा इंप्रूव किया है। जो ट्रेड हम खुद करते थे उसको और भी ज़्यादा इंप्रूव करने की कोशिश की, अभी सेटअप को थोड़ा सा और एडवांस किया है। कौन से ऐसे पॉइंट्स हैं जिनके थ्रू हम एक अच्छा ट्रेड ढूंढ सकते हैं। मेट्रोपोलिस को लाइक हमने आज ट्रेड किया है। सो इसके अंदर देखिए हम ट्रेड बुक में सबसे पहले हम लॉगिन करते हैं। ओके, सो सबसे पहले हम देखेंगे पोजीशन बुक अपनी। ओवरऑल जो इस वक्त का अपना प्रॉफिट चला है five thousand seven hundred and fifty rupees के पास का हमारा प्रॉफिट है। एंड एक बार इसको रिफ्रेश कर लेते हैं, five thousand seven hundred and ten rupees. Price के मूव्स डाउन साइड की तरफ कंटिन्यूस हैं। एंड अभी हम इसके ऑर्डर बुक देख लेते हैं एक बार। सो ऑर्डर बुक में ओवरऑल आप देख सकते हैं 250 क्वांटिटीज़ को हमने एग्जीक्यूट किया था three nine three two nine five rupees के लेवल्स पर। स्टॉप लॉसेस जो हमने इसके अंदर लगा रखे हैं 3304 के मेरे स्टॉप लॉसेस हैं 250 क्वांटिटीज़ के, जो इस वक्त पेंडिंग पड़े हुए हैं। Target, entry, stop loss, higher time frame के लेवल्स, इनको वन बाय वन हम आपके साथ शेयर करेंगे, समझाने की कोशिश करेंगे। तो पूरी तरह से कॉन्सेंट्रेट होकर के इस कॉन्सेप्ट को समझिएगा। एंड वीडियो अगर अच्छा लगता है तो वीडियो को ज़रूर से ज़रूर लाइक कीजिएगा, कमेंट्स कीजिएगा और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। ओके, मेरा प्रयास रहता है हमेशा से कि प्राइस एक्शंस में विदाउट इंडिकेटर, बिकॉज इंडिकेटर सिर्फ आपका ध्यान भटकाने का काम करते हैं, जितना हम अपने एक्सपीरियंस से समझ रहे हैं। मार्केट में कुछ भी काम नहीं करता है।
मार्केट तो इस वक्त ही इस तरह से चल रही है कि आप ट्रेड लेते हो और अक्सर जो लोग हमसे बोलते हैं कि रिवर्स हो जाता है। कई बार होता है क्या है कि आप ट्रेड लेते हो प्राइस रिवर्स हो जाता है, तो प्राइस रिवर्स कहाँ से नहीं हो सकता है कि किस एक रेंज का या किस एक कंफर्मेशन का हमको वेट करना चाहिए कि उस कंफर्मेशन के बाद में एक कॉन्फिडेंस आ जाता है ट्रेड के अंदर। अगर आप किसी इंडिकेटर से ट्रेड कर रहे हो, ट्रेंड लाइन्स के थ्रू ट्रेड कर रहे हो, तो बहुत बार होता है कि ट्रेंड लाइन में फेक ब्रेकआउट हो जाता है, इंडिकेटर्स आपको फेक सिग्नल दे देते हैं, तो सिग्नल से हमेशा बचिए, टिपर से हमेशा बचिए। कुछ एक पॉइंट्स जिनको याद रखना होगा। तो इस तरह की वीडियोस मेरा प्रयास रहता है कि आप लोगों के पास हम लाएं, आप लोगों के साथ उसको शेयर करें, जिससे कि आप लोगों की अवेयरनेस बढ़े। तो हो ना हो, आज नहीं तो कल आपको प्राइस एक्शंस के ऊपर शिफ्ट होना ही पड़ेगा, बिकॉज एक प्राइस एक्शन ही ऐसा है जो कि आपको प्योर सिग्निफिकेशंस देखता है, देता है और प्योर सिग्नल देता है कि आप ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हो। परफेक्ट। अब हम चलते हैं सीधे charts के ऊपर और charts पर इसको ज़रा गौर से समझने की कोशिश करेंगे, बिकॉज आज एक सेटअप है जो कि थंबनेल में आपने देखा होगा कि how to trade properly, what is how to trade properly, या इसको how to trade properly हम क्यों कहेंगे, इसको थोड़ा सा समझ लेते हैं। ये जितने भी रेंजेस हैं, अब ये स्टॉप लॉसेस वगैरह, लाइक यहाँ पर जो अपनी एंट्री ली है, प्राइस ने जब डाउन साइड की तरफ ये मूवमेंट हमको दिखाया, कंफर्मेशन जब हमको इस वाली वॉल्यूम ने दी थी, देन हमने यहाँ पर जाकर के अपनी एंट्री ली थी और उस वक्त का जो मेरा स्विंग हाई था, क्योंकि इस वाले स्विंग हाई को ब्रेक करके मेरा प्राइस अप साइड की तरफ गया था। देखिए यहाँ पर माइन्यूट प्राइस एनालिसिस अगर हम लोग करें, वॉल्यूम्स को ऑफ कर देते हैं, सिर्फ और सिर्फ प्राइस को आप देखिएगा, देखिएगा और थोड़ा सा समझने की कोशिश कीजिएगा। प्राइस ने क्या किया था, एक हाई लगाया था और हाई के बाद में देखिए एक लो लग गया था, ये वाला मेरा हाई था, ये point. Again price up side की तरफ गया है और अपने हाइस को ब्रेक करने की कोशिश की, कर देने के बाद में प्राइस देखिए वापस से नीचे की दिशा में आ गया और इसने अपना लो ब्रेक कर दिया। ओके, अब लो ब्रेक कर देने के बाद में वापस प्रीवियस जो मेरा हाई था, जिस स्विंग के ऊपर प्राइस मेरा बिल्कुल भी सस्टेन नहीं हो पाया था, हमने क्या किया कि जस्ट उसी एक स्विंग को अपना स्टॉप लॉस के लिए यूज़ किया। ये वाला जो स्विंग पॉइंट है हमने इसी को अपना स्टॉप लॉस लगाया, बिकॉज इस स्विंग को अप साइड की तरफ ब्रेकआउट कर देने के बाद में प्राइस ने हमारे लोज को ब्रेक कर दिया। अब वापस से इस वाले स्विंग को ब्रेक करना थोड़ा सा मुश्किल होगा प्राइस के लिए। सो हमने क्या किया, इसके अंदर अपना जो स्टॉप लॉस लगाया है double three zero five, double three zero four पर स्टॉप लॉस लगा दिया है। एंट्रीज के लिए देखिए डेली टाइम फ्रेम पर चलते हैं। डेली टाइम फ्रेम पर डबल थ्री नाइन फाइव हम इन रेंजेस को डिलीट कर देते हैं। प्राइस मेरा डाउन से, वाह मूव अच्छे हो रहे हैं, ठीक ठाक मूव हो रहे हैं। सो सिक्स थाउजेंड रुपीज़ के लगभग प्रॉफिट हमारा चल रहा है। एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं इसको, six thousand nine hundred. Okay, so अब देखिए प्राइस मेरा जब डाउन से अप साइड की तरफ गया था, डाउन से अप साइड में जाते हुए प्राइस ने जो सबसे पहली एक बुलिश कैंडल बनाई थी वो ये वाली थी। हम इसका लो मार्क कर लेते हैं और प्राइस ने जहां तक अपना हाई लगाया था हमने उसका हाई मार्क कर लिया, यानी कि थर्टीन्थ ऑफ दिसंबर का हाई मार्क कर लिया। यहाँ पर जिस एक कैंडल का हाई ब्रेक करके प्राइस मेरा अप साइड की तरफ गया था वो ये वाली कैंडल है, ट्वेंटी फोर्थ ऑफ दिसंबर की कैंडल। इसका हाई ब्रेक कर देने के बाद प्राइस के अंदर इतना बड़ा मूव आया था।
ओके, अब क्योंकि प्राइस में अगर हम इस एक रेंज का प्रीवियस डाटा भी मार्क कर लेते हैं तो देखिए इस एक रेंज ने एक अच्छा खासा रेजिस्टेंस हम लोगों को दिया था कि प्राइस उस रेंज के नीचे ही इसने ट्रेवल किया है। यहाँ पर देखिए, और प्राइस जब इसके ऊपर निकलता है तो एक अच्छा मूव आता है, और जब इसके डाउन साइड की तरफ है तो ये गिरने की कोशिश करता है। यहाँ से इस एक पॉइंट से भी देखिए यहाँ से प्राइस गिरा है, और आज भी हमको जो मेट्रोपोलिस का प्राइस मिला था वो इसी रेंज पर मिला था, इसी रेजिस्टेंस पॉइंट पर मिला था। अब प्राइस अप साइड की तरफ गया था ट्वेंटी फोर्थ ऑफ दिसंबर की कैंडल का हाई ब्रेक करके। मेरे लिए जिस एक कैंडल ने हाई ब्रेक किया था वो कैंडल कौन सी थी? ये वाली कैंडल। मेरे लिए इसका लो एंड हाई दोनों ही इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। हम क्या एक काम करते हैं, यहाँ पर इसका लो मार्क कर लेते हैं और इन दोनों के बीच की जो एक रेंज, इंपॉर्टेंट रेंज निकल करके आती है, प्रीवियस ये जितनी भी कैंडल्स हमारी बनी इसी में से कोई एक कैंडल जो कि बहुत इंपॉर्टेंट कैंडल होती है, वो जो मेरी रेंज थी double three double three double zero, ये जो मेरा पॉइंट बना था ये मास्टर पॉइंट है। हमें क्या करना होगा, इस एक रेंज पर ही अपनी एंट्रीज के जो लेवल्स हैं, एंट्रीज जो डिफाइन करनी है वो इस वाले पॉइंट पर ही डिफाइन करनी होंगी। Okay, and up and down की ये वाली जो रेंजेस हैं हम इनको डिलीट करते हैं बिकॉज इनका काम हो चुका है ख़त्म। एग्जैक्ट जो रेजिस्टेंस हमारे लिए निकल करके आता है वो पॉइंट मेरा बनता है डबल थ्री जीरो का। हमें इसके नीचे से अपनी एंट्रीज डिफाइन करनी है। अब प्राइस मेरा देखिए अप से डाउन साइड की तरफ आया है और अपनी इस ग्रीन वाली कैंडल के नीचे जाकर के आज इसने ओपनिंग दी और नीचे से ही नीचे ये ट्रेड कर रहा है। तो ओवरऑल जैसे देखा जाए, अब क्योंकि प्राइस डाउन साइड की दिशा में ट्रेड कर रहा है तो हम इसको तुरंत तो शॉर्ट कर नहीं देंगे, हमें इसके अंदर कंफर्मेशन की ज़रूरत पड़ेगी। कंफर्मेशन लाइक कि इस रेजिस्टेंस के ऊपर देखिए प्राइस ने निकलने की कोशिश की है, बट हायर टाइम फ्रेम पर हम देख रहे हैं कि प्राइस वीक है तो हम बाइंग तो नहीं करेंगे, हमें इसके अंदर शॉर्ट करना होगा। अब लोअर टाइम फ्रेम पर आ, आ जाने के बाद हमें ज़रूरत पड़ती है कंफर्मेशंस की। तो जो एग्जैक्ट पॉइंट्स हमको समझ में आते हैं कंफर्मेशंस के, वो ये वाली जो ब्लैक वाली कैंडल आप देख रहे हैं सेवन्थ ऑफ जनवरी की, आज की 925 की कैंडल का एग्जैक्ट लो जब आप मार्क करोगे तो आपको 925 का, अ, 9295 की रेंज मिलेगी। ओके, सो यहाँ पर हमने क्या किया है कि अपनी एक एंट्री ली एंड ये वाली जो हमारी लाइन थी इसको थोड़ा सा और ऊपर यहाँ पर खिसकाते हुए हमने अपना स्टॉप लॉस लगा दिया। अपर लाइन जो ये हो गई हमारी डबल थ्री जीरो फोर की, ये मेरा स्टॉप लॉस एरिया बना एंड एंट्री का पॉइंट बना मेरा three two nine five. Okay, I think clear हुआ होगा। और अब बारी आती है टारगेट्स की। तो टारगेट्स के लिए हम इसके अंदर थ्री टू फोर जीरो के लेवल्स का यूज़ करने वाले हैं। जब आप हायर टाइम फ्रेम पर देखोगे तो यहाँ पर आपको कुछ एक पॉइंट समझ में आएंगे, बिकॉज हायर टाइम फ्रेम पर एक सिग्निफिकेंट कैंडल है हमारी, और जिस कैंडल का इस्तेमाल हम या जिस कैंडल का यूज़ हम कर रहे हैं अपने टारगेट्स लगाने के लिए। ओके, और ये भी प्रीवियस डाटा की ही कैंडल है मेरी। सो आई थिंक कि आपको यहाँ पर समझ में आया होगा। प्राइस देखिए डाउन से अप मूव दिखाया इसने था हमको यहाँ से, और वापस से प्राइस हमारा इसी सपोर्ट के नीचे आया है और ये कुछ नियरेस्ट सपोर्ट पॉइंट है। सपोर्ट को ब्रेक करके प्राइस अपने नियरेस्ट सपोर्ट तक आ सकता है। So overall entry, stop loss और टारगेट, ये तीन चीज़ें आप लोगों को क्लियर हुई होंगी। एंड अब हम लोग बढ़ेंगे अपने सेकंड पार्ट की तरफ, जिसमें कि एक सेटअप जो होता है how to trade properly. Proper अगर आपको ट्रेड करना है तो हम किस तरह से किस सेटअप का यूज़ कर सकते हैं। देखिए होते कई सारे सेटअप्स हैं, बहुत सारे सेटअप्स होते हैं इनका यूज़ करते हैं, उसी में से एक जो सेटअप है हम उसको आपके साथ शेयर करने की कोशिश करेंगे, उसको समझाने की कोशिश करेंगे। ओके, मूव्स अच्छे हो रहे हैं प्राइस के अंदर एंड काफ़ी ज़्यादा मूवमेंट हमें मेट्रोपोलिस के अंदर देखने को मिल रहा है। और एक पॉइंट था जो कि मिस हुआ था हमसे, हमने आपसे कहा था कि प्राइस जब एक किसी सपोर्ट पॉइंट पर होता है और वो उसका अगर एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन है तो उसको ब्रेकआउट करने के लिए प्राइस के अंदर बहुत ज़्यादा या फिर यूँ कहें कि काफ़ी ज़्यादा वॉल्यूम की ज़रूरत पड़ती है। प्राइस ऐसे ही ब्रेक नहीं हो जाएगा। अगर वो विदाउट वॉल्यूम किसी एक इंपॉर्टेंट जोन को ब्रेक कर रहा है, इसका मतलब कहीं ना कहीं उसके अंदर फेक ब्रेकआउट की संभावना बढ़ जाती है। गिरने को गिर सकता है बट अगर वॉल्यूम्स आ जाते हैं तो ये कन्फर्म हो जाता है कि प्राइस के अंदर मूव्स यहाँ से हो सकते हैं। तो इस वक्त का जो अपना प्रॉफिट चल रहा है, लीजिए टेन थाउजेंड रुपीज़ के लगभग हम इसके अंदर प्रॉफिट में रुके हुए हैं। एंड उम्मीद ये है कि इसके अंदर जो प्रॉफिट्स हमारे और इंक्रीज़ हो सकते हैं। सो हम वेट करेंगे यहाँ पर ट्वेल्व या थर्टीन थाउजेंड रुपीज़ तक के प्रॉफिट्स के लिए। और उसके बाद में भी जो रेंज हमने यहाँ पर लगा रखी है अपनी थ्री टू फोर ज़ीरो की, यहाँ पर मूवमेंट्स देखेंगे, प्राइस की स्पार्कनेस देखेंगे, अच्छा लगता है तो हम अपने टारगेट्स को और भी ज़्यादा स्ट्रेच करेंगे। बिकॉज ये जो वॉल्यूम आप देख रहे हैं प्रीवियस कई दिनों से, ये वाली जो वॉल्यूम आई थी अपनी fifth fifth of January two thousand twenty two को आई थी। सो अब जाकर के इतनी ज़्यादा वॉल्यूम्स हमको देखने को मिली है। सो वेट करेंगे और अब क्योंकि वॉल्यूम्स आई हैं तो उसका कुछ ना कुछ रिफ्लेक्शन हमको प्राइस के माध्यम से मार्केट दिखाना चाहिए। देखते हैं अपनी किस्मत में कितना प्रॉफिट है आज के दिन। सो नाइन थाउजेंड रुपीज़ के लगभग हम प्रॉफिट में इस वक्त चल रहे हैं एंड कोई बड़ा मूव होता है तो इन्फॉर्म करते हैं आपको। मेंबर्स, यहाँ पर एक चीज़ ज़रूर याद रखने वाली है कि जब हम बात करते हैं how to trade properly, so how to trade properly ये कोई एक सेटअप नहीं है। प्रॉपर अगर आपको ट्रेड करने इसमें बहुत सारे सेटअप्स आते हैं। आज एक सेटअप के बारे में आपसे हम डिस्कशन करेंगे, इसको ओवरऑल देखने की कोशिश करेंगे स्ट्रक्चर्स के थ्रू कि स्ट्रक्चर्स के थ्रू हम अगर एक ट्रेड एग्जीक्यूट करना चाहते हैं तो हम कैसे करेंगे। बिकॉज इस स्ट्रक्चर्स के लिए आपको थोड़ा सा स्टॉक फाइंड करना पड़ेगा एंड देखना पड़ेगा कौन से स्टॉक के अंदर आपको ये वाला स्ट्रक्चर नज़र आ रहा है। अगर ये स्ट्रक्चर आपको नज़र आ रहा है तो यकीन मानिए ये स्टॉक आपको बहुत ज़्यादा प्रोबेबिलिटी देगा किसी भी एक ट्रेड को एग्जीक्यूट करने के लिए एंड सक्सेस रेशियो आपके बढ़ेंगे इससे। बट थोड़ी सी प्रैक्टिस इसके ऊपर कीजिएगा एंड समझने की कोशिश कीजिएगा अभी के लिए इसको। एक देखिए higher highs and higher lows का आपने नाम सुना होगा, ये कुछ फिगर हमने आपके सामने ड्रॉ किए, चार्ट बनाया है।
इसमें देखिए एक लेवल ऐसा है कि जहां पर प्राइस हमारा हायर हाइज लगा रहा है इन वाले पॉइंट्स पर, ये हायर हाइज हैं, ये हायर हाइज हैं, higher highs, higher highs and higher highs. Price क्या करता है ना, जब ये अप साइड की तरफ जाता है तो कभी एक डायरेक्शन में नहीं चला जाएगा कि ऐसे ही सिर्फ एक लाइन आती है और वो ऐसे इसने हाई लगा दिया, ऐसे नहीं होगा। जब भी प्राइस को अप साइड की तरफ जाना होगा तो हायर हाइज एंड उसके बाद में फिर हायर लोस फॉर्म होते हैं और अगेन फिर हायर हाइज, यानी कि प्रीवियस जो रेजिस्टेंस था इस रेजिस्टेंस को ब्रेक करके प्राइस वापस अप साइड की तरफ जाता है, अगेन सपोर्ट और अगेन हाइज। इस तरह से मार्केट रन करेगी आपकी, अचानक से प्राइस अप साइड की तरफ नहीं चला जाएगा। अब इसको बहुत से जो ट्रेडर्स हैं इनको वेव्स बोलते हैं, कुछ इनको प्राइस के स्ट्रक्चर्स बोलते हैं। लाइक आप इनको ऐसे समझ सकते हो कि प्राइस जब भी अप साइड की तरफ जाएगा तो हायर हाइज और हायर लोज फॉर्म करते हुए मार्केट हमारी अप साइड की तरफ जाती है। तो अप साइड की तरफ लगने वाली जो पॉइंट्स होंगे ये हायर हाइज होते हैं और ये डाउन साइड की तरफ जो पॉइंट्स लगते हैं हमारे ये हायर लोज होते हैं। अब इन higher highs and higher lows का कॉम्बिनेशन एक प्रॉपर ट्रेडिंग सेटअप से क्या है कि इस तरह की फॉर्मेशंस आपको थोड़ा सा ढूंढना पड़ेगा, बहुत इजीली आपको मिल जाएंगी और वेट करना होगा कि प्राइस आपका वापस इन हायर हाइज, सिर्फ ये वाला जो एक दूसरी दिशा में जो हमने ये ड्रॉ किया हुआ है इसको थोड़ा सा भी भूल जाइए, ये भी ड्रॉ नहीं है। ओके, अभी सिर्फ जो आपको देखना है वो सिर्फ और सिर्फ इन वाले पॉइंट्स को देखिएगा। ओके, सिर्फ और सिर्फ इन वाले पॉइंट्स को देखिएगा। यहाँ पर प्राइस ने किस तरह से higher highs and higher lows की मार्किंग की है, कैसे हायर हाई एंड हायर लोज को फॉर्म किया है। तो प्राइस जब हमारा अप साइड की तरफ जा रहा था तो देखिए इसने कुछ एक रेजिस्टेंस पॉइंट्स बनाए थे और उन रेजिस्टेंस को ब्रेक करते हुए प्राइस मेरा अप साइड की तरफ गया था। जैसे एक ये, एक ये, फिर एक ये वाला पॉइंट, ये वाला पॉइंट, ये रेजिस्टेंस थे। अभी आप सभी लोगों को मालूम है रेजिस्टेंस को प्राइस ब्रेक करेगा मतलब रेजिस्टेंस बिकम सपोर्ट और सपोर्ट बिकम रेजिस्टेंस। ये सभी लोगों को मालूम होता है, कुछ ऐसा मिस्टीरियस टाइप का इसमें नहीं है या फिर कोई बहुत बड़ी रॉकेट साइंस नहीं है। Support become resistance, resistance become supports. But, uh, इनका यूज किस तरह से करना है इसके ऊपर थोड़ी सी प्रैक्टिस चाहिए होती है आपको। बहुत अच्छी तरह से इनका यूज अगर आपको करना आ गया तो मान करके चलिएगा आपका fifty to sec-, fifty to sixty percent काम आपका हो जाता है, आपको फिर ज्यादा मेहनत करने की जरूरत नहीं पड़ती। अगेन अब यहाँ पर जो हमें हमारे लिए जरूरत पड़ेगी वो होता है कि जब प्राइस हमारा डाउन साइड की तरफ गिरेगा तो क्योंकि प्राइस अप साइड की तरफ गया था तो अपने रेजिस्टेंस को ब्रेक करते हुए गया था, यहां से रेजिस्टेंस को ब्रेक करते हुए गया था। अब जब प्राइस हमारा डाउन साइड की तरफ गिरता है तो इन्हीं रेजिस्टेंस को price as a support react करेगा, इन वाले पॉइंट्स को।
ओके, हमें क्या करना होगा, इन फॉर्मेशंस को देखना। आप इन फॉर्मेशंस को किसी भी टाइम फ्रेम पर देख सकते हो, even five minutes, daily, fifteen minutes, half an hour, one hour, four hour, किसी भी टाइम फ्रेम पर। Actually this is price action, और Price Action आपका किसी भी टाइम फ्रेम पर चलेगा। बस क्या होता है, जितना कम आप चलते चले जाओगे, जैसे जैसे टाइम फ्रेम आपका कम होता चला जाएगा, आपकी नॉइसेस बढ़ती चली जाएंगी, कैंडल्स तरह तरह के कैंडल्स बनेंगे, नॉइसेस बहुत होंगी, और जैसे जैसे टाइम फ्रेम आपका इंक्रीज होगा वैसे वैसे सफिशिएंट कैंडल्स फॉर्म होते चली जाएंगे, कैंडल्स अच्छी अच्छी कैंडल्स आपकी फॉर्म होंगी। कंफर्मेशंस लेने में थोड़ी सी आसानी होती है जब आपका टाइम फ्रेम बड़ा होता है, इसीलिए हम हर बार बोलते हैं कि किसी भी तरह की कंफर्मेशंस के लिए आप डेली टाइम फ्रेम की कैंडल्स का यूज कीजिए। अब यहाँ पर जैसे जैसे प्राइस आपका डाउन साइड की तरफ आता है तो देखिए एक सेटअप के लिए आपको वेट करना होगा कि ये जो हायर हाइज लगे हुए हैं ना, प्राइस जब मेरा अप साइड की तरफ गया था तो हायर हाइज जैसे जैसे बन रहे थे आपके, आप उनको मार्क कीजिए आगे की तरफ, वेट कीजिए कि प्राइस ने जिन रेंजेस पर हायर हाइज लगाए थे वापस प्राइस डाउन साइड की तरफ, जैसे कि रेंज येलो वाली हम मार्क कर रहे हैं, इसको जब आप मार्क कर लोगे तो प्राइस ने जैसे ही अपने रेजिस्टेंस को सपोर्ट में कन्वर्ट किया, मतलब ये तो रेजिस्टेंस थे, अप साइड की जो रेंज थी हमारी ये एक रेजिस्टेंस पॉइंट थी, ये वाला पॉइंट। अब इन रेजिस्टेंस को प्राइस ने सपोर्ट में कन्वर्ट किया है ना, यहां से अप साइड की तरफ गया और वापस से देखिए प्राइस जब मेरा डाउन साइड की तरफ आया है तो अपने सपोर्ट्स को ब्रेक करते हुए आया था। ओके, अब क्योंकि ये सपोर्ट्स को ब्रेक करते हुए आया है तो हमें क्या करना होगा, एक सेटअप देखना होगा। यहाँ पर लोअर टाइम फ्रेम्स पर आपको कंफर्मेशंस लेने हैं और यहाँ से एक ट्रेड एग्जीक्यूट करना है। अपनी फॉर्मेशंस आपको देखनी है, स्टॉप लॉसेस लगानी है, फॉर्मेशंस देखनी है, तब यहाँ पर आपको एक ट्रेड एग्जीक्यूट करना होगा शॉर्ट के लिए। जब प्राइस आपका डाउन साइड की तरफ गिरेगा, एक पॉइंट क्लियर होता है ये, जब आपका, और ये सेकंड पॉइंट है कि जब आपका प्राइस डाउन साइड में होगा, जैसे कि अप ट्रेंड है तो कोशिश करिए अप ट्रेंड में आप हमेशा बाई कीजिए, अप ट्रेंड में आप बाई करने की कोशिश कीजिए। और जब प्राइस आपका लोज लगा रहा है ना, जब ये प्राइस गिरने की कोशिश कर रहा है इस तरह से, तो यहाँ पर आप शॉर्ट करने की कोशिश कीजिए। ओके, अब क्योंकि प्राइस यहाँ से मेरा अप साइड की तरफ जा रहा है तो हम सिर्फ बाई करेंगे, और डाउन साइड की तरफ है तो हम सिर्फ और सिर्फ इसके अंदर कोशिश करेंगे सेल करने की। बट सेलिंग में भी जैसा कि हमने बताया कि प्राइस जब हमारा गिरने को होगा तो सीधे ऐसे नहीं गिर जाएगा, एकदम से गिर गया। वो कैसे, यूं ऐसे higher highs higher lows, higher highs again higher lows, इस तरह से गिरेगा। तो ये जो रिट्रेसमेंट है, अगर आप एक्सपीरियंस होल्डर हो तो आपको मालूम होगा कि इन रिट्रेसमेंट्स का यूज किस तरह से करना होता है। इन रिट्रेसमेंट को भी हम कैश कर सकते हैं कि प्राइस जो ये मेरा अप साइड की तरफ गया था, यहाँ पर भी हम बाइंग्स के ऑर्डर लगा करके यहाँ से भी हम अपने प्रॉफिट्स बुक कर सकते हैं। कोशिश करिए कि यहाँ पर ज़्यादातर आपको जो अपॉर्चुनिटीज मिले वो शॉर्ट के मिले, लेकिन जब प्राइस में आपको बाइंग करना हो, अच्छा सेटअप आपको दिख रहा हो कि मार्केट आपकी पॉजिटिव है बट प्राइस मेरा नेगेटिव है, तो इसका एक सपोर्ट पर आ जाने का वेट कीजिए। जब प्राइस आपका सपोर्ट पर आ जाए तो कोशिश कीजिए कि प्राइस के ये वाले जो स्विंग बने थे हमारे, जब प्राइस मेरा अप साइड की तरफ जा रहा था तो ये वाले जो स्विंग्स बने थे यहाँ पर आकर के आप बाई कर सकते हो अप साइड की तरफ from the target of, for the target of this point. अब एग्जैक्ट हाई मत रखिए आप, ये एग्जैक्ट हाई मत रखिए, उसका थोड़ा सा नीचे ला करके अपने टारगेट्स डिफाइन कीजिए। मे बी हो सकता है ना कि प्राइस मेरा एग्जैक्ट रेजिस्टेंस तक ना पहुंचे और थोड़ा सा पहले से ही वो रिजेक्ट हो जाए और नीचे की दिशा में गिर जाए। इसीलिए जो भी आपको बाई करना है, देखिए इसको और भी अच्छी तरह से समझिए कि प्राइस मेरा यहाँ से ये अप साइड की तरफ गया था, ओके, एक रेजिस्टेंस बनाया और रेजिस्टेंस बना करके ये कुछ रिट्रेसमेंट और अगेन प्राइस ने अपना रेजिस्टेंस ब्रेक कर दिया ये वाला। अब प्राइस मेरा जब यहां पर आएगा, अब क्योंकि ये रेजिस्टेंस था, प्राइस जब अप साइड की तरफ गया तो रेजिस्टेंस को ब्रेक करते हुए गया था, कहां पर, इस वाली जगह पर। अब यही रेजिस्टेंस जब प्राइस वापस से इस रेंज पर आएगा, जब भी आएगा, इसके, इसको लिए, इसके लिए एक सपोर्ट की तरह काम करना चाहिए। प्राइस जब एक सपोर्ट को ब्रेक करेगा तब आपको एक सेल की अपॉर्चुनिटीज फाइंड करनी होगी। और जैसे ही प्राइस आपका अपने सपोर्ट पर आता है, जैसे कि ये वाले सपोर्ट, यहाँ पर जब प्राइस आएगा आपका, आपको क्या करना होगा, जस्ट एक छोटे से रिट्रेसमेंट के लिए पहले चीज तो कोशिश करिए कि आप बाइंग की ट्रेड एग्जीक्यूट ही मत कीजिए जबकि बेसिक ट्रेंड आपका शॉर्ट टर्म में है। थोड़ा सा जब आपको एक्सपीरियंस हो जाए तो प्राइस जैसे ही अपने सपोर्ट्स पर आ जाए, आप क्या कर सकते हो, इन पॉइंट्स के सपोर्ट आइडेंटिफाई आपको करने होंगे। और जब आप सपोर्ट्स आइडेंटिफाई कर लोगे तो इस रेंज पर आकर के आप बाइंग्स के ऑर्डर अपने एग्जीक्यूट कर सकते हो। ये एक सेटअप होता है कि जब हम कहते हैं higher highs and higher lows के माध्यम से आप बाइंग और सेलिंग कैसे कर सकते हो। तो यही कुछ पॉइंट्स होते हैं कि जब प्राइस अपने सपोर्ट्स को ब्रेक करे डाउन साइड की तरफ, तो यहां से आप बाई, सॉरी शॉर्ट कर सकते हो। और वापस से जब प्राइस आपका एक सपोर्ट पर आ जाए, ओके, तो यहां से एक रिट्रेसमेंट के लिए आप बाइंग साइड में जा सकते हो with the money management and risk management. इसको कभी भूलना नहीं है। आई थिंक ये थोड़ा बहुत क्लियर हुआ होगा। किसी भी ट्रेड को करने के लिए आप इन सेटअप्स का यूज किया कीजिए, बहुत ज्यादा आसानी होगी आपको प्रॉपर वे में। देखिए ये जितनी आसानी से हमने ये ड्राइंग्स बना करके आपको दिखा दिया ना, एक्चुअली जब मार्केट में वर्क करने आप जाओगे तो वो इतनी आसानी आपको लगेगी नहीं, इतनी आसान मार्केट नहीं दिखेगी जितनी आसानी ड्राइंग हो जाती है हमारे लिए। लेकिन मार्केट में जिस ज-, जैसे जैसे आप इन ड्राइंग्स को करने में परफेक्शन आपके अंदर आता जाएगा ना, मार्केट आपको इतनी ही ईजी लगेगी। जस्ट यहाँ पर प्रॉब्लम तब आती है कि जब हम शुरुआत में प्रैक्टिस कर रहे होते हैं। प्रैक्टिस में आप किसी भी आर्ट में जाइए, कोई भी नई चीज सीखे, शुरुआत में आपको मुश्किल ही लगेगी। अब जैसे Price Action है, हम नहीं कहते कि पहले ही दिन से आसान हो जाएगी आपके लिए, कोई भी सेटअप हो पहले दिन से आसान नहीं हो सकता है। धीरे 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 करके जब जैसे जैसे अभ्यास मेरा बढ़ता चला जाएगा, प्रैक्टिस बढ़ती चली जाएगी, वैसे वैसे ये आसान होता चला जाएगा। ओके, तो ये वाले जो आपके पॉइंट्स बनते हैं डाउन साइड की तरफ जो पॉइंट्स होते हैं, ये मेरे बाइंग के पॉइंट्स होंगे।
तो ये वाले जो आपके पॉइंट्स होते हैं ये होते हैं सेल साइड के पॉइंट्स, ये होते हैं सेल साइड के पॉइंट्स। कंफर्मेशंस जो हमको लेनी होती है प्रीवियस जो हायर हाइस या फिर हायर लोज होते हैं, यहाँ से कंफर्मेशंस लेनी होती है। और जो बाइंग के एरियाज मेरा मेरे बनते हैं वो ये वाले पॉइंट्स होते हैं, यहाँ से आपको बाइंग के लिए देखना होगा। बट फिर से हम कहेंगे गिरती हुई मार्केट में बाइंग करना मतलब थोड़ा बहुत एक्सपीरियंस आपको चाहिए ही होगा। ओके, इस एक्सपीरियंस के साथ ही आप काम कीजिएगा। बट जब मार्केट का बेसिक ट्रेंड आपको लग जाए कि डाउन का है तो कोशिश कीजिए वहाँ से बाइंग ना ढूंढ करके आप सिर्फ सेलिंग देखिए। और प्राइस जब अपने लोज को ब्रेक करने लग जाता है तब आप वहाँ से एक आ, सेल की अपॉर्चुनिटीज फाइंड कर सकते हो। सो ट्रेडर्स, इस वक्त का जो समय है, टाइम, इस वक्त का जो टाइम हो रहा है यहाँ पर, ओके, चार बजकर तेरह मिनट हो रहा है, फोर थर्टीन का समय हो रहा है इस वक्त। एंड किसी काम की वजह से मुझको बाहर जाना पड़ा था इस वक्त, इसी वजह से जो पोजीशन थी हमारी स्क्वायर ऑफ की उस वक्त की रिकॉर्डिंग्स हम नहीं कर पाए, उस वक्त की क्लिप हम रिकॉर्ड नहीं कर पाए थे। सो मोबाइल से ही हम इसको लगातार मॉनिटर कर रहे थे। तो चार बजकर बारह मिनट हो रहा है एंड मार्केट पूरी तरह से क्लोज हो चुकी है। सो अभी हम दिखाते हैं आपको कि हमने ऑर्डर्स अपने कहाँ पर निकाले थे। मॉर्निंग में जो हमने इसके अंदर अपने एग्जिट पॉइंट्स डिसाइड किए थे, जो टारगेट्स डिसाइड किए थे थ्री टू फोर जीरो। देखिए प्राइस उसी एक रेंज पर आकर के सपोर्ट लेने के बाद ये अपसाइड की तरफ चला गया। ये आइडेंटिफिकेशन लेवल को जब सही तरीके से आप आइडेंटिफाई कर लोगे तब इस तरह के लेवल्स आपको देखने को मिलेंगे कि एग्जैक्ट जिस लेवल पर आप एंट्री लेते हो, हमें नहीं मालूम है कि टॉप क्या बनता है या फिर बॉटम क्या बनता है, हम जस्ट एक आ, कोशिश करते हैं लेवल्स को आइडेंटिफाई करने की, उनको निकालने की। सो, जिस पॉइंट पर हम निकले हैं ये एग्जैक्ट बॉटम था। सारी की सारी क्वांटिटीज़ हमारी नहीं निकल पाई थी। थ्री टू फोर जीरो पर हमने यहाँ पर कुछ क्वांटिटीज़ निकाल दी थी और बाकी की क्वांटिटीज़ हमने अप साइड की तरफ निकाली थी। यहाँ से अपनी ट्रेड बुक ओपन कर लेते हैं। एस्प्रेसो, ओके, लॉग इन करते हैं जल्दी से। वन। अब यहाँ पर सबसे पहले हम लोग अपनी ऑर्डर बुक ओपन करते हैं। सो ऑर्डर बुक में देखिए कुछ क्वांटिटीज़ आपको दिख रहे होंगे, लगभग 250 क्वांटिटीज़ के साथ ये ट्रेड हमने एग्जीक्यूट किया था आज का। एंड इसमें एक ट्रेड जो हमारा था, सबसे पहला जो हमने क्वांटिटीज़ बुक की थी 147 क्वांटिटीज़ हमने बुक कर ली थी अपनी बत्तीस सौ चालीस पर, और वहाँ पर कुछ ऑर्डर अपना कैंसिल कर दिया था। हमें लगा था कि प्राइस और भी नीचे जाएगा। अभी चार्ट पर चलेंगे तो इसको समझेंगे। सो एक बार पेज को रिफ्रेश कर लेते हैं यहाँ से। परफेक्ट। एंड 103 क्वांटिटी जो बची थी, अब क्योंकि मेरे अपोजिट डायरेक्शन में प्राइस जाने लग गया था तो कोई भी लिमिट ऑर्डर ऑर्डर में नहीं लगाया, सारा का सारा ऑर्डर हमने मार्केट ऑर्डर पर ही निकाल दिया। तो बत्तीस सौ पचास रुपये कुछ पैसे पर हमारा सेकंड ऑर्डर जो था वो निकला था, मतलब 103 क्वांटिटीज़ हमारी बच गई थी, वो हमने तीन हज़ार दो सौ पचास रुपये बीस पैसे पर निकाला था। तो दो ऑर्डर थे 250 के। सो पोजिशन बुक देख लेते हैं एक बार। ओके, ओवरऑल जो आज का अपना प्रॉफिट है बारह हज़ार छः सौ रुपये के आसपास का लगभग अपना प्रॉफिट था। एंड इसको रिफ्रेश कर लेते हैं इसको। मेरे लिए एक डिसेंट सा और एक सेटिस्फाई प्रॉफिट रहा। सो आज के ट्रेड हम लोग यहीं पर अपना ख़त्म करते हैं। एंड जो भी हमने आपको सेटअप बताया था higher high, higher lows, lower low and lower highs का, सो पूरी उम्मीद है कि आपको समझ में आया होगा और उसे ज़रूर आपने कुछ ना कुछ सीखा होगा। सो थैंक यू एंड आज के वीडियो और आज का लेसन हम लोग यहीं पर ख़त्म करते हैं। एंड अब हम लोग मिलते हैं अपने कल के ट्रेडिंग सेशन में। कुछ अच्छा सा ट्रेडिंग सेटअप अगर मिलेगा तो आप लोगों के साथ उसको ज़रूर शेयर करेंगे। So thank you, good bye and we will meet again.